Hello everyone, welcome to our YouTube channel JK latest info. तो आज की इस वीडियो में हम एक नया कंटिनेंट कवर करने जा रहे हैं जिसका नाम है यूरोप। तो आपको मैंने कहा था कि यूरोप और साथ में ऑस्ट्रेलिया जो बच गया था आपके सामने वो एक ही वीडियो में कवर करवा दूंगा। बट यहाँ पे यूरोप का जो नोट्स बनाए हैं वो इस तरह से बनाए कि स्टैटिक पोर्शन काफ़ी कवर कर रहा है उसका, तो आप पे ज़्यादा बर्डन ना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे याद करने वाला बहुत कुछ रहने वाला है, आपको कुछ खुद दिख जाएगा स्क्रीन में सब कुछ, कितना कुछ याद करने वाला यहाँ पर है। तो वो थोड़ा प्रेशर आपके ऊपर कम रहे। आप आज ही वीडियो देखे आज ही सब कुछ याद कर लो, इसलिए यूरोप आपको अलग से करवा रहा हूँ और ऑस्ट्रेलिया का छोटा सा पार्ट रहेगा आपको अलग से करवा दूंगा, ठीक है। तो आज अच्छे से यूरोप के बारे में समझ लो यहाँ पे क्या क्या रहने वाला है। पहले यूरोप की बात करेंगे, यूरोप कंटिनेंट आपको देखने को मिल रहा होगा। हम हालांकि स्टार्टिंग में जो वर्ल्ड ज्योग्राफी की बेसिक क्लास थी वहाँ पर भी यूरोप के बारे में बहुत कुछ देख चुके थे। यहाँ पर अगर हम यूरोप की बात करेंगे, इसके एक तरफ आ जाओ, यहाँ पे ये यूरोप रहा है, इसके अगर आप वेस्ट साइड इसको मान के चलो, यहाँ पर आ जाओ, क्या देखने को मिलेगा, यहाँ पे अटलांटिक ओशन देखने को मिलेगा। ऊपर की तरफ आपको आर्कटिक ओशन देखने को मिल रहा है। नीचे की तरफ अगर आप देखोगे एक तरफ मेडिटेरेनियन सी देखने को मिल रहा है, फिर बड़ा बड़ा अगर हम बात करें ब्लैक सी देखने को मिल रहा है, या यहाँ पे कैस्पियन सी वगैरह देखने को मिल रहा है। तो इस तरह से हम बाउंड्री बना रहे हैं इसकी, ठीक है। और यहाँ पे इस तरफ अगर हम बात करें ईस्टर्न साइड में एशिया वाला पोर्शन आ जाएगा और यूराल माउंटेन्स जो है इसको अलग करने का काम करते हैं, समझ गए। मतलब एक तरफ आर्कटिक ओशन देख लिया, अटलांटिक ओशन देख लिया, नीचे Mediterranean Sea, Black Sea, Caspian Sea देख लिया, और इस तरफ हमने यूराल माउंटेन्स देख लिए जो एशिया को इसको अलग करने का काम करें, आप एक तरह से कह सकते हो। बेसिकली रशिया और यूरोप को अलग करने का काम कर रहे थे, आप एशिया और यूरोप भी बोल सकते हो, उनको अलग करने का काम ये कर रहे हैं। तो यहाँ तक आपको समझ आ गया कि बाउंड्रीज वगैरह किस तरह किसकी रहती हैं, इसमें किसी तरह का डाउट नहीं रहेगा। आगे चलते हैं, यहाँ पे और जो भी इंपॉर्टेंट रहता है इसके बारे में वो सब कुछ समझ लेते हैं। जैसे यहाँ पे कंट्रीज़ वगैरह की बात करेंगे, कुछ कंट्रीज़ आपको सामने देखने को मिल रही होंगी, जिसमें से आप देखोगे यहाँ पे आयरलैंड आपको देखने को मिल रहा है, नॉर्वे देखने को मिल रहा है, स्वीडन, फिनलैंड हो गया। मैं कुछ इंपॉर्टेंट कंट्रीज़ के नाम बता रहा हूँ आपको ताकि आपको सब कुछ पता हो। ये यूके की जब हम बात करते हैं, यूके क्या होता है इसका मतलब आपको समझा दूंगा। आयरलैंड हो गया, फ्रांस देखने को मिल रहा होगा, यहाँ पे आपको स्पेन देखने को मिल रहा होगा, या पुर्तगाल आपको देखने को मिल रहा होगा, इटली देखने को मिल रहा होगा, जर्मनी देखने को आपको मिल रहा है, ये ऑस्ट्रिया देखने को मिल रहा है, हंगरी वाला पोर्शन, सर्बिया हो गया, रोमानिया हो गया, इस तरह के सारे पोर्शन आपको देखने को मिल रहे हैं। और नीचे की तरफ को मेडिटेरेनियन सी आपको बता चुका था, इस तरह ब्लैक सी वगैरह वो सारा पोर्शन आपको देखने को मिल रहा है। इतना भी आपको सब कुछ क्लियर होगा यूरोप को लेकर। आगे कवर करते हैं धीरे धीरे। अब हमारे पास जो नोट्स हैं पॉइंट वाइज नोट्स आपके लिए लेकर आया हूँ। ये नोट्स आपको टेलीग्राम पे भी मिल जाएंगे, टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे जाकर आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो, वहाँ पे मैं PDF भी शेयर कर दूंगा। सबसे पहले यूरोप के बारे में आपको बता चुके थे कि सेकंड स्मॉलेस्ट कंटिनेंट है। जब हम कंटिनेंट्स के बारे में पढ़ रहे थे एरिया वाइज तो सेकंड लास्ट नंबर पर यूरोप आ रहा था। सबसे छोटा कंटिनेंट ऑस्ट्रेलिया, ओशिनिया की बात करेंगे ऑस्ट्रेलिया, उसके बाद अगर दूसरे नंबर पर कोई छोटा कंटिनेंट है वो यूरोप ही था। लेकिन पॉपुलेशन के हिसाब से बात करेंगे तो पॉपुलेशन के हिसाब से ये पहले आ रहा था हमारे पास, है ना।
तो इस तरह से अगर हम कवर कर लेते हैं यहाँ पे। आगे बात करते हैं 50 कंट्रीज इसमें लगभग आ जाती हैं यहाँ पर। तो 50 कंट्रीज़ में मतलब कहा जाता है कि 50 कंट्रीज का ग्रुप इसको मान सकते हो जब हम यूरोप की बात करते हैं। और यहाँ पे बात करते हैं इसमें, एक सेकंड रुक जाओ, तो यहाँ पर आगे कंटिन्यू करते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर नॉर्थ की तरफ बात करें हम, कौन सा ओशन अभी आपको दिखा चुका हूँ मैं, यहाँ पे मैप में आपको सब कुछ दिख ही गया था, नॉर्थ में कौन सा ओशन है, ईस्ट में क्या है, वेस्ट में क्या है, और साउथ की बात करें वहाँ पर क्या है, वही सब कुछ यहाँ पर देखने को मिल रहा होगा, ये सब कुछ लिखा हुआ है। क्लियर हो गया। और ये एशिया से कैसे सेपरेट होता है, अगर हम अफ्रीका से कैसे अलग होता है, हम अफ्रीका का जब कंटिनेंट पढ़ा था वो भी पढ़ा था, तब हमने वहाँ पे स्टेट ऑफ गिब्राल्टर जो है इसे अफ्रीका से अलग करने का काम करता है। सिर्फ यही नहीं है बट हाँ ये भी है, जो स्टेट जो है वो अफ्रीका उसको अलग करने का काम करता है, वो कौन सा स्टेट ऑफ गिब्राल्टर अफ्रीका और यूरोप को अलग करने की बात कर रहे हैं। हालांकि यूरोप की बात करेंगे, यूरोप और एशिया वाली प्लेट मिलकर क्या बनाते थे, यूरेशिया बनाते थे। इतने मैं आपको समझा चुका था, यहाँ पे भी कोई डिफिकल्टी आपको नहीं होगी। यहाँ पे ना इसको थर्ड कर लेना, ठीक है। ये आपको बताता है सेकंड स्मॉलेस्ट कंटिनेंट है। कंटिनेंट की बात करेंगे, आपको मैंने पूरी सीरीज बताया था आपको कैसे Asia, Africa, North America, South America, इस तरह से करके सीक्वेंस लेके आपको चल रहा था। मैंने आपको वहाँ पे बताया था ना कि सेकंड लास्ट नंबर पर यूरोप आता है और सबसे लास्ट में ऑस्ट्रेलिया आता है। पॉपुलेशन के हिसाब से सेम, पहले दो तो सेम टू सेम थे, एशिया अफ्रीका, तीसरे नंबर पर यूरोप आ गया होता है, ठीक है। तो उसको थर्ड कर लेना, थर्ड नंबर पर आता है पॉपुलेशन के हिसाब से। आगे चलते हैं यहाँ पे। अब जो है सारा पॉइंट, सारे जितने भी पॉइंट्स है वो इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। सबसे पहले बात करें ग्रेट ब्रिटेन, यहाँ पर आता है ग्रेट ब्रिटेन बोलते हैं किसको हैं, कैसे ब्रिटेन को या सिर्फ इंग्लैंड को ग्रेट ब्रिटेन बोलते हैं? नहीं, ऐसा नहीं है। जो ग्रेट ब्रिटेन नाम दिया गया वो किसको नाम दिया गया? वेल्स। वेल्स में आप इंग्लैंड को भी ऐड कर दो, उसमें स्कॉटलैंड को भी ऐड कर दो। अगर इन तीनों नेशंस को ऐड कर दोगे, यानी कि Wales plus England plus Scotland, इन सभी के ग्रुप को कहा जाता है ग्रेट ब्रिटेन। तो ग्रेट ब्रिटेन का मतलब तो आपको समझ आ रहा हो क्या होता है, मतलब इन तीनों को अगर आप ऐड कर दोगे, एक अलग से नाम देते ग्रेट ब्रिटेन। और ये इन तीनों में या फिर ग्रेट ब्रिटेन की बात कर लो, इसमें जब आयरलैंड को भी ऐड कर दिया जाएगा तो क्या बन जाएगा, यूनाइटेड किंगडम। तो यूनाइटेड किंगडम क्या है, ग्रेट ब्रिटेन क्या है, इसका मतलब जो समझ आ रहा होगा आपको, उम्मीद आ रहा कर रहा हूँ कि आपको समझ आ रहा होगा मैं डिफरेंस क्या है। ग्रेट ब्रिटेन क्या हमारे पास था, ग्रेट ब्रिटेन की जब हम बात करते हैं वो हमारे पास वेल्स, इंग्लैंड और स्कॉटलैंड, इन तीनों को अगर हम ऐड कर देंगे हमारे पास ग्रेट ब्रिटेन बन जाएगा। और इसी ग्रेट ब्रिटेन में जब हम आयरलैंड को भी ऐड कर देते हैं तो हमारे पास क्या बन जाता है, तब हमारे पास यूनाइटेड किंगडम बन जाता है। इतने में आपको समझ आ गया होगा। और बाकी जब हमने हिस्ट्री के बारे में पढ़ा था वहाँ पे एडवेंट ऑफ यूरोपियंस पढ़ा था ना कि यूरोपियंस यहाँ पर आए थे। हमने इंग्लैंड के बारे में पढ़ा था, हमने नीदरलैंड्स के बारे में पढ़ा था, नीदरलैंड्स को डच भी कहा करते थे, उनके बारे में पढ़ा था, फ्रांस के बारे में, फ्रेंच के बारे में पढ़ा था, तो पोर्चुगीज़ के बारे में पढ़ा था। वो सारे कहाँ से आते थे, यूरोप कंटिनेंट से आए थे। तो आपको समझ आ रहा होगा यूरोप कंटिनेंट हम कहाँ की बात करते हैं, कहाँ कहाँ से हमारे इंडिया में वो आए थे, कौन कौन से देश हमारे इंडिया में आए थे। इतना आपको समझ आ गया होगा कि ग्रेट ब्रिटेन क्या है और यूके क्या है। समझ गए। एग्जाम में एक बार क्वेश्चन आया था कि ग्रेट ब्रिटेन में क्या ऐड करने से यूके बन जाता है, ऑप्शन दिए गए थे इस तरह से, तो वहाँ पे आयरलैंड ऐड करोगे तो यूनाइटेड किंगडम बन जाएगा, कोई डिफिकल्टी यहाँ पे नहीं रहनी चाहिए। यूनाइटेड किंगडम की बात करें, कैपिटल क्या इसकी लंदन है, कोई डिफिकल्टी नहीं होगी।
अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है, ट्रांस कंटिनेंटल कंट्रीज़ कौन सी है। मतलब जैसे रशिया की बात करेंगे, आपको पहले ही बताया था, एशिया पढ़ा रहा था तो वहाँ पे बताया था आपको कि रशिया जो है वो एशिया का भी हिस्सा है, एशिया के नॉर्थ में पूरा रशिया आता है। लेकिन रशिया को यूरोप को कौन से माउंटेन से अलग कर रहे थे, यूराल माउंटेन से अलग कर रहे थे। तो रशिया जो है वो यूरोप में भी चला जाता है, तो यानी कि रशिया का एक ट्रांस कंटिनेंटल कंट्री है, दोनों कंटिनेंट्स में आती है। इसी तरीके से सिर्फ यही नहीं है, यूरोप की और भी कई सारे कंट्रीज हैं जो ट्रांस कंटिनेंटल का हिस्सा मानी जाती हैं। मतलब टर्की हो गया, जॉर्जिया हो गया, कजाकिस्तान हो गया, लगभग 6 से 7 के करीब कंट्रीज़ ऐसी हैं जो कि ट्रांस कंटिनेंटल हैं, जो कि दो कंटिनेंट्स का हिस्सा मानी जाती हैं। जैसे रशिया, टर्की सारा एशिया का भी माना जाता है, इसे वहाँ का यूरोप को भी माना जाता है। इस तरह से करके ये चार आपको नाम बता दिए, बड़े इंपॉर्टेंट थे, ये चारों नाम आपने याद कर लेने। क्लियर हो गया। जो ग्रीनविच मीन टाइम की बात करते हैं, हमने पढ़ा था ना यहाँ पे, देखो यहाँ पे क्वेश्चन बनता है कि क्या हमारे पास यहाँ पे जो यूरोप की बात करेंगे, क्या इक्वेटर वहाँ से पास करता है? नहीं, इक्वेटर जो है वो यूरोप से नहीं पास करता। क्या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न पास करता है? वो तो बिल्कुल ही नहीं पास करेगा। क्या Tropic of Capricorn Cancer, Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn पढ़ा था, क्या ट्रॉपिक ऑफ कैंसर वगैरह पास करता है? वो भी नहीं पढ़ता। यहाँ से जो आर्कटिक सर्कल है वो पास करता है, ठीक है। तो मेन कौन सा लैटिट्यूड यहाँ से पास करता है, वो हमारे पास जो आर्कटिक सर्कल है वो वाला करता है। तीनों ही यहाँ पे ऐसा कंटिनेंट जहाँ से तीनों ही लाइन क्रॉस नहीं करते, आपको समझ आ गया कौन सा वाला वो यूरोप है। ना ये वाली लाइन वहाँ से जाएगी, ना ये जाएगी, ना ये जाएगी, सिर्फ ये आर्कटिक सर्कल वाली लाइन वहाँ से जाती है, पास करती है, तो आपको पता होना चाहिए। और जब हम बात करते हैं यूरोप वाले कंटिनेंट की, तो पूरा का पूरा आपको पता ही है ऊपर नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में आ जाएगा, है ना, नॉर्दर्न और थोड़ा ईस्टर्न साइड में भी आ जाएगा। लेकिन इसका जो पोर्चुगीज वाला इलाका है, जो कंट्री की बात, आइलैंड की बात नहीं करें, कंट्री की बात करें, पूरा का पूरा वेस्टर्न हेमिस्फीयर में आता है। बाकी सभी ईस्टर्न को भी टच करेंगे, थोड़ा बहुत हिस्सा ऐसे रहेगा, या अकेले पूरा का पूरा वेस्ट में आता है। हालांकि आइलैंड वगैरह को हम छोड़ रहे हैं वहाँ पे, जैसे अगर मैं यहाँ पे आपको दिखा दूँ एक बार, यहाँ पे आपको देखने को पोर्चुगीज आपको देखने को मिल रहा होगा, बिल्कुल ही अलग आपको देखने को मिल रहा है ना। आयरलैंड वगैरह इनको छोड़ दो सभी को, मैं कंट्री की बात करूँ, अगर हम इसकी बात करें, पुर्तगाल की बात करेंगे, ये पूरा वेस्टर्न हेमिस्फीयर में आ जाता है, इतना भी आपको पता होना चाहिए। आगे और इंपॉर्टेंट क्या है यहाँ पे, जो GMT की हम बात कर रहे थे, ग्रीनविच मीन टाइम, ये यूरोप के कहाँ कहाँ से पास करता है? ब्रिटेन, फ्रांस और स्पेन। एक बार इनको मैप में भी देख लो कहाँ पर है ये। ब्रिटेन आपको देखने को मिल रहा होगा, फ्रांस आपको देखने को मिल रहा होगा, स्पेन आपको देखने को मिल रहा होगा। ब्रिटेन का आपको बता दिया मैंने। देखो यहाँ पे अगर आपको कन्फ्यूजन हो रहा है, अभी आपको मैंने क्या बताया, ये यूके है, ये पूरा का पूरा क्या है, यूके है। इसमें से आयरलैंड को हटा दो तो ब्रिटेन बच जाएगा ना, मतलब यूके और आयरलैंड को हटा दो ब्रिटेन बच जाएगा। आपको यहाँ पे यूके देखने को मिल रहा है, आयरलैंड देखने को मिल रहा है। तो आपको जो लाइन कहाँ से क्रॉस कर रही है, ये स्पेन और फ्रांस यहाँ से ऐसे करते हुए क्रॉस करती है। ग्रीनविच मीन टाइम की बात करेंगे तो इस एग्जाम में पूछा जाएगा, हालांकि वो कौन सी कौन सी कंट्री से पास करती है यूरोप की जब हम बात करेंगे, हालांकि हम सभी के सभी के बारे में पढ़ेंगे, जो अफ्रीका से जहाँ से पास करता है वो भी पढ़ेंगे जब हम लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड्स पढ़ेंगे, बट फिलहाल हम यूरोप कंटिनेंट के बारे में पढ़ रहे हैं, तो आपको इतना पता होना चाहिए ग्रीनविच मीन टाइम कहाँ से पास करता है, ब्रिटेन से भी पास करता है, ये फ्रांस से भी पास करता है और ये स्पेन से भी पास करता है। तो इन तीन कंट्रीज़ का आपको नाम याद रखना पड़ेगा।
मोनाको यहाँ पर जो है, अब वेटिकन सिटी क्या है, वर्ल्ड की सबसे छोटी सिटी कौन सी है, सबसे छोटा स्टेट कौन सा है, यहाँ पे कंट्री मैंने लिख दिया। यहाँ पे कंट्री कौन सी है, वेटिकन सिटी है सबसे छोटी। दूसरे नंबर पर जो छोटी सबसे छोटी वो कौन सी है, मोनाको है। तो मोनाको भी कहाँ पे आता है, यूरोप में आ जाता है। यूरोप को पेनिनसुला ऑफ पेनिनसुलास भी कहा जाता है, क्योंकि पेनिनसुला का तीन साइड वाटर बॉडी से घिरा होगा, यूरोप भी वैसे ही है ना, पेनिनसुला है। इसे पेनिनसुला ऑफ पेनिनसुला, इसमें कई सारे पेनिनसुला रीजन और भी आ जाते हैं, इसलिए यूरोप को पेनिनसुला ऑफ पेनिनसुलास कहा जाता है। बड़ी इंपॉर्टेंट टर्म है, बड़ा कॉमन क्वेश्चन हुआ करता था पहले पहले, आपको बताना चाहिए इसके बारे में। ये आपको बता चुका हूँ, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर होगा, इक्वेटर होगा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न होगा, कोई भी यहाँ से पास नहीं करता, आर्कटिक सर्कल यहाँ से पास करता है। और यहाँ पे जो इटली जगह आती है, इटली को इंडिया कहा जाता है यूरोप का। आपसे एग्जाम में पूछा कि यूरोप ऑफ इंडिया किसे, इंडिया ऑफ यूरोप किसे कहा जाता है, कि यूरोप का भारत कौन सा है, यूरोप में भारत किसे कहा जाता है, वो इटली को, क्योंकि इटली जो है पूरी तरह इंडिया की तरह ही है। जैसे इंडिया की ज्योग्राफी है ना, मतलब तीन तरफ पानी, एक तरफ पहाड़, यहाँ पे मतलब मंदिर वगैरह बहुत सारे हैं, वहाँ पे धर्म का प्रचार होता है, उसी तरीके से करके मतलब इटली के बारे में कह सकते हो वो भी इंडिया की तरह ही है, इसलिए यूरोप का इंडिया किसे कहा जाता है, यूरोप का इंडिया भाई इटली को कहा जाता है, इतना भी आपको पता होना चाहिए। आगे पे जो पो रिवर जो यहाँ पर है वो यहाँ की सबसे बड़ी रिवर है, इटली की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, पो रिवर उसका नाम है। और ये जो पो रिवर है इसे गंगा भी कहा जाता है इटली का। तो भाई इंडिया किसे कहा जाता है यूरोप का, यूरोप का इंडिया किसको कहते हैं, इटली को कहते हैं। तो इटली की गंगा किसको कहते हैं, इस पो रिवर को कहते हैं। ये दो पॉइंट भी याद रख लेना, ये दो पॉइंट भी आपके लिए बड़े इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। अगर आपको ये समझ आ गया होगा तो आगे चलते हैं। यूरोप का प्ले ग्राउंड किसे कहा जाता है, भाई बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूरोप का प्ले ग्राउंड किसे कहा जाता है। तो स्विट्जरलैंड की जब हम बात करते हैं, इस स्विट्जरलैंड को यूरोप का प्ले ग्राउंड कहा जाता है, तो इतना भी आपको पता होना चाहिए। क्लियर हो गया? फिर से रिपीट करूंगा, पो रिवर क्या है, ये सबसे बड़ी रिवर है इटली की, इसे इटली की गंगा भी कहा जाता है। इटली को क्या कहा जाता है, यूरोप का इंडिया कहा जाता है। ये थोड़ा कन्फ्यूजन मत क्रिएट करें, इसे कहीं पे लिख देना या इसी नोट से पढ़ लेना, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। आगे चलते स्विट्जरलैंड को क्या कहा जाता है, यूरोप का प्ले ग्राउंड किसको कहा जाता है, यूरोप का प्ले ग्राउंड स्विट्जरलैंड को कहा जाता है। और पढ़ लेते हैं, यूरोप की बैटल फील्ड किसे कहा जाता है। यूरोप का जब हमने प्ले ग्राउंड की बात की तो स्विट्जरलैंड आ गया। यूरोप की बैटल फील्ड, बी से बैटल और बी से बेल्जियम। यूरोप की बैटल फील्ड किसे कहा जाता है, यूरोप की बैटल फील्ड जो बेल्जियम को कहा जाता है। यहाँ पर एक इंग्लिश चैनल निकलता है, ये इंग्लिश चैनल किस किस को अलग करता है, ये यूके और फ्रांस को अलग करने का काम करता है। यहाँ पर जो इंग्लिश चैनल है आपको दिख रहा होगा, ये यूके रहा आपके सामने, ये फ्रांस रहा, इनको अलग करने का काम कौन कर रहा है, कौन सा चैनल को अलग करता है, वो हमारे पास इंग्लिश चैनल आ जाता है। इतना भी आपको पता होना चाहिए। और आगे चल लेते हैं और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स के इसको लेके। यहाँ पे जो वेटिकन सिटी है, अगर हम बात करेंगे जो कि रोम यानी कि इटली में आती है, सबसे छोटी कंट्री है वर्ल्ड की, यहाँ पर जाती है। मोनाको सबसे सेकंड नंबर पर आती है, कहाँ पर आती है, यूरोप पे आ जाती है। यहाँ का हाईएस्ट पॉइंट कौन सा है, अगर हम पूरे यूरोप की बात करेंगे हाईएस्ट पॉइंट कौन सा है, माउंट एल्ब्रस जो है यहाँ का सबसे ऊंचा माउंटेन है, सबसे ऊंचा पॉइंट है यहाँ पे कह सकते हो। ये कैक्सस करके माउंटेन है, सबसे इंपॉर्टेंट फेमस रेंज है वहाँ की, वहाँ पर ये पाया जाता है। अगर इसको अगर आप मतलब एशिया वाली साइड करके चलो, इसको वहाँ का हिस्सा ना मानो माउंट एल्ब्रस को, तो माउंट ब्लैंक जो है वो सबसे ऊंचा माउंटेन या फिर सबसे ऊंचा पॉइंट कहा जाता है किसका, जब हम यूरोप कंटिनेंट की बात करते हैं। कौन सी रेंज में आता है? एल्पाइन माउंटेन वाली रेंज में आता है, ठीक है। तो अगर माउंट ब्लैंक की बात करेंगे ये एल्पाइन माउंटेन वाली रेंज में आ जाता है। तो अगर लोएस्ट नेचुरल पॉइंट की बात करेंगे, एक आयनियन सी है वहाँ पे कैलिप्सो डीप पॉइंट आता है, ये वहाँ का लोएस्ट नेचुरल पॉइंट है, याद रखना, ठीक है। ओपन पॉइंट नहीं बात करें, नेचुरल पॉइंट की बात कर रहे हैं। तो हाईएस्ट पॉइंट कौन सा है, लोएस्ट पॉइंट कौन सा है, वो आपको समझ आ गया होगा। यहाँ पे कुछ माउंटेन रेंजेस भी जिसमें एल्प माउंटेन है। एल्प माउंटेन वहाँ के हाईएस्ट और सबसे लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज है जो कि पूरे के पूरे यूरोप में ही आ जाते हैं, वो एल्प माउंटेन है, ठीक है। और ये फोल्ड माउंटेन, जैसे हमारे हिमालय थे ना, प्लेट्स की टकराने के कारण क्या होता है, हिमालय जहाँ पे आए थे, प्लेट पूरी आई थी, वो टकराई थी, बीच में टेथिस सी था, तो समुद्र से जब ये प्लेट टकराई थी, यहाँ पे आगे प्लेट पहले यूरेशियन प्लेट पहले से थी, ये वाला पोर्शन इंडिया का यहाँ पर आ रहा था, जब टकराए तो यहाँ पे माउंटेन्स ऊपर की तरफ उठना स्टार्ट हो गए थे। आप किसी दो चीज़ों को दबाओगे, एक इस तरफ से ला जाओ, एक इस तरफ से, इनको पास पास लाते जाओ, बीच में जो भी पोर्शन होगा ऊपर की तरफ उठ के आ जाएगा, पहाड़ की तरफ बन जाएगा। तो वैसे फोल्ड माउंटेन्स हिमालय कैसे थे, फोल्ड माउंटेन्स थे। उसी तरीके से यहाँ पे अगर हम एल्प की बात करेंगे, ये क्या है, ये भी फोल्ड माउंटेन होते हैं और पूरी तरह से यूरोप में आ जाते हैं। यहाँ की हाईएस्ट पीक कौन सी है, आपको मैंने बताया ना, ये जो यहाँ पे मैंने लिखना भूल गया हूँ शायद से, यहाँ पे जो माउंट ब्लैंक की बात करेंगे, ये यहाँ के सबसे ऊंची पीक यहाँ पर आ जाती है, ठीक है। इतना आपको समझ आ गया होगा। आगे चलते हैं, और जैसे बल्कान माउंटेन रेंज भी यहाँ पर आती है, कैकेसस आपको मैंने बताया यहाँ पे, यूराल माउंटेन्स की बात कर लो तो सेपरेट करने का काम करते हैं, कैरपैथियंस की बात कर लो, पायरेन्स की बात कर लो, ये सारी माउंटेन रेंज कहाँ पर आती हैं, सारी की सारी माउंटेन रेंज हमारे पास यूरोप में आ जाती हैं। आगे चलते हैं, यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्स की बात करें, Danube, Don, Elbe, Po river अभी आपको बताता है इटली के गंगा कहा जाता है। राइन रिवर जो है वो सबसे बिजेस्ट रिवर है यूरोप की, थेम्स रिवर होगी, सारी नदियाँ कहाँ पर आती हैं, यूरोप कॉन्टिनेंट में आती हैं। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स और जैसे आपको पढ़ाया था ना, जैसे अब जब हम एशिया वगैरह पढ़ रहे थे या साउथ एशिया में पढ़ रहे थे, वहाँ पे सार्क पढ़ा था हमने, एशियन पढ़ा था, ग्रुप ऑफ कंट्रीज था, उसी तरह से यहाँ पे भी कुछ हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट आपको याद रखने हैं। पहले हम बात करते हैं स्कैंडिनेविया किसे कहा जाता है, स्कैंडिनेविया कंट्रीज किसे कहा जाता है। ये ग्रुप है स्वीडन का, डेनमार्क का और नॉर्वे का। कैसे याद रख सकते हो, स्कैंडिनेविया है ना, स्कैन है, पहले स्कैन पे फोकस करना, फिर डी पे फोकस करना, फिर नेविया पे फोकस करना। एस से बन जाएगा स्वीडन, डी से बन जाएगा डेनमार्क, एन से बन जाएगा नॉर्वे। तो तीन कंट्रीज है, कौन सी कौन सी, स्वीडन है, डेनमार्क है, नॉर्वे है। तो आपको यहाँ से ये भी समझ आ रहा होगा कि यूरोप कंट्री में कौन सी कौन सी कंट्रीज आती हैं, जो भी नाम आपको देखने को मिल रहे हैं सभी के सभी यूरोप में आ जाते हैं। तो स्कैंडिनेविया में क्या क्या आ गया, एस से स्वीडन आ गया, डी से डेनमार्क आ गया, एन से नॉर्वे आ गया। यहाँ पे किसी तरह की डिफिकल्टी नहीं होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नॉर्डिक कंट्रीज़ की बात करें, यहाँ पे क्या जाता है, एन से नॉर्वे बन जाएगा, डी से डेनमार्क बन जाएगा। तो पहले तीन तो सेम टू सेम वही हैं, स्वीडन है, डेनमार्क है, नॉर्वे है, पहले तीन तो है ही हैं, बस इसमें फिनलैंड और आयरलैंड को ऐड कर देना है, समझिए। मतलब जो स्कैंडिनेविया वाली कंट्रीज थी उसमें आप फिनलैंड और आयरलैंड को ऐड कर दोगे, वो नॉर्डिक कंट्रीज बन जाएंगी।
इतना भी समझ आ गया होगा आपको। बाल्टिक स्टेट या बाल्टिक कंट्रीज़ की बात करेंगे, इसमें एल पे फोकस करना, एल से बन जाएगा लैटविया, एल से बन जाएगा लिथुआनिया, और इसमें एस्टोनिया भी ऐड कर दोगे तो बाल्टिक स्टेट्स, या फिर अगर आपने हिस्ट्री पढ़ी होगी वर्ल्ड की तो वहाँ पे बाल्टिक रीजन की लड़ाइयाँ वगैरह देखी होगी तो वहाँ पे नाम वगैरह आपने सुने होंगे, तो वहाँ से थोड़ा बहुत आपको आइडिया लग रहा होगा। वैसे बल्कान्स की बात करेंगे, आपने हिस्ट्री में ज़रूर पढ़ा होगा बल्कान्स के बारे में, जब अगर आपने वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ी है तो बल्कान्स थोड़ा ज़्यादा बड़े नेशन है, इसमें आपको याद करने पड़ेंगे। टर्की हो गया, क्रोएशिया हो गया, Bosnia, Slovenia, Serbia, Kosovo, Macedonia, Bulgaria, Greece, Romania, Albania. इनको 4-5 बार रिपीट करोगे आज, फिर 4-5 बार कल रिपीट करोगे, अपने आप आपको याद हो जाएंगे। तो मेन मेन ग्रुप आपको कौन सा बता दिया, स्कैंडिनेविया बता दिया, फिर आपको नॉर्डिक बता दिया, फिर बाल्टिक वाला बता दिया और बल्कान वाला बता दिया। इतना क्लियर हो गया। आगे चलते हैं, यूरोप की सबसे बड़ी कंट्री भाई रशिया आ जाएगी। यहाँ पे जो फिनलैंड जगह आती है, फिनलैंड को और क्या कहा जाता है, land of lakes. Land of lakes किसे कहा जाता है भाई, वो फिनलैंड को कहा जाता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। यहाँ पे स्पेन और पुर्तगाल दोनों मिला के क्या बनाते हैं, दोनों मिला के लिबेरिया बना जाते हैं। और यूरोप जो है आपको कहते हैं पेनिनसुला, पेनिनसुलास भी कहा जाता है, लेकिन इसी के साथ यूरोप को पेनिनसुला ऑफ यूरेशिया भी कहा जाता है। ठीक है, यूरेशिया का पेनिनसुला कौन है, वो यूरोप ही है। यहाँ पे ट्रांस साइबेरियन रेल रूट की बात करेंगे, सबसे बड़ा रेल रूट है वर्ल्ड में, वो कहाँ पर, यूरोप में आ जाता है। ये सेंट पीटर्सबर्ग की बात करेंगे, इसे व्लादिवोस्टॉक को कनेक्ट करने का काम करता है। क्लियर हो गया, मतलब वेस्ट साइड से ईस्ट साइड को कनेक्ट करने का काम कर रहे हैं। और वोल्गा जो है यहाँ की सबसे बड़ी नदी है, और यहाँ की सेन नदी जो है फ्रांस की, वो इंग्लिश चैनल में जाके गिरती है, इतना भी आपको पता होना चाहिए। यहाँ का जो स्टीप रीजन है, यूक्रेन का एक स्टीप रीजन है, उसे ग्रेनरी ऑफ the world कहा जाता है, या फिर उसे bread basket of the world भी कहा जाता है, इतना भी आपको पता होना चाहिए। तो आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूँगा, Jkssb की तरफ से, ओलिव बोर्ड की तरफ से 35% का ऑफ लगेगा सभी कोर्सेज पे। आप जाके तो ओलिव बोर्ड के ऐप में जाके तो हालांकि लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ पे आप जाके ज्वाइन भी कर सकते हो। 35% का ऑफ मिल रहा है, तो कूपन कोड में वहाँ पे आप HNB वाला यूज़ कर सकते हो। तो टाइम लिमिटेड है, आप जाके तो ज्वाइन करना चाहते हो, 8 तारीख तक ये रहने वाला है, आप ज्वाइन कर सकते हो। आगे चलते हैं, मिलन की बात करें, इटली का मैनचेस्टर किसे कहा जाता है। ये कभी ना कभी ऐसे एग्जाम में क्वेश्चन आए हुए हैं, इसलिए मैं आपको ये वाले पॉइंट्स लेकर आऊँ सामने, ठीक है। मैनचेस्टर ऑफ इटली किसे कहा जाता है, मिलन को कहा जाता है। डेट्रॉइट ऑफ इटली किसे कहा जाता है, ट्यूरिन को कहा जाता है। ये सारे पॉइंट्स आपको, तभी मैंने आपको कहा ना आज मैं आपको ऑस्ट्रेलिया वाला पोर्शन नहीं करवा रहा, क्योंकि यहीं पे आपको बहुत कुछ याद करने को मिल रहा है, आपको सब कुछ याद करना पड़ेगा। तो पोर्ट ऑफ 5 सीज किसे कहा जाता है, मॉस्को कहा जाता है। तो इतना सारा पोर्शन आपको कवर करना पड़ेगा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट रह जाता है आपके लिए। यहाँ तक उम्मीद करता हूँ किसी तरह की डिफिकल्टी आपको नहीं आई होगी। एक बार मैं देख लूँ कुछ यहाँ पे पोर्शन आपको रह तो नहीं गया, फिर हम आगे कवर करते हैं। तब तक आपको बताना चाहूँगा हमारे टेलीग्राम वगैरह इसी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, वहाँ पे जाके ज्वाइन कर लेना। वहीं पे मैं PDF भी प्रोवाइड करवा दूँगा। और अभी तक मैंने प्लेलिस्ट नहीं बनाई थी इसकी, तो अब मैं जाके प्लेलिस्ट भी बना दूंगा, तो वहाँ पे सारी वीडियोज़ को अरेंज कर दूंगा। इससे पहले हम इंडियन पॉलिटी वगैरह भी कवर कर चुके थे, और भी कई सारे इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट्स हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। जैसे मैथमेटिक्स की बात करो, मैथमेटिक्स हम पहले काफ़ी पहले कवर कर चुके हैं। अगर SI की बात करेंगे उसका हिस्ट्री हम कवर कर चुके हैं, हिस्ट्री की प्लेलिस्ट बनी है। reasoning भी काफ़ी पोर्शन हम कवर कर चुके हैं। reasoning के साथ साथ इंडियन पॉलिटी हम अच्छे से कवर कर चुके हैं, कंप्यूटर पूरा कवर कर चुके हैं। तो कई सारे सब्जेक्ट्स हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं, आप जाके प्लेलिस्ट में जाके वीडियोस देख सकते हो।
फिलहाल इस पोर्शन को इतने रख रहे हैं। उम्मीद करूँगा आप सारा का सारा पोर्शन याद कर लोगे। अगर वीडियो अच्छी लग रही होगी तो वीडियो को शेयर भी ज़रूर करना, और किसी भी तरह का डाउट हो, कुछ भी पूछना चाहते हो, सजेस्ट करना चाहते हो तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। Thank you, जय हिंद।